Hello and welcome to S G world. आज हम आपके लिए लाए हैं एक खट मीठी रेसिपी, इमली की चटनी। इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको चाहिए पचहत्तर ग्राम imli, सौ ग्राम गुड़, एक सौ पचास ग्राम पानी। सबसे पहले आप एक फ्राई पैन लें और imli उसमें डाल दें, फिर पानी ऐड करें और मीडियम फ्लेम पे गैस को ऑन कर दें। और जैसे ही imli थोड़ी गर्म हो तो एक करछी की मदद से इसे तोड़ लें। थोड़ी देर में आप देखेंगे कि imli और पानी बिल्कुल मिक्स हो गए हैं और कुछ इस प्रकार दिख रहे हैं। इसकी कंसिस्टेंसी अभी थोड़ी थिक है। दस मिनट तक हिलाने के बाद आप देखेंगे कि imli गाढ़ी हो गई है। अब इसे ठंडा कर लेंगे। imli थोड़ी ठंडी हो जाए उसके बाद एक स्ट्रेनर की मदद से इसे छान लेंगे। अब थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि ये जो गाढ़ापन है वो चला जाए। Around fifty gram water. अब इसे मीडियम फ्लेम पे गैस पे रखेंगे और साथ के साथ इसमें जो हमने गुड़ सौ ग्राम रखा था वो इसमें डाल देंगे। गुड़ की डली को हम बेलन की मदद से थोड़ा तोड़ लेंगे या फिर आप हाथ से भी तोड़ के डाल सकते हैं, क्योंकि जब ये गुड़ गर्म होगा अपने आप मेल्ट हो जाएगा। गुड़ जैसे कि आप जानते हैं ये फार बेटर है शुगर से, क्योंकि ये अनरिफाइंड है। साथ के साथ इसमें बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे कि ये डाइजेशन में भी हेल्प करता है, अनीमिया प्रिवेंशन में हेल्प करता है, लिवर डिटॉक्सिफिकेशन में हेल्प करता है, इम्यूनिटी भी बढ़ाता है। इसलिए मैंने शुगर की जगह गुड़ यूज़ किया है। अब ऑलमोस्ट हमारी चटनी बनने ही वाली है। तब तक हम अपने मसाले देख लेते हैं इसमें जो डलेंगे।
इसमें डलेगी सौंफ, लाल मिर्च, काला नमक, जिसमें काली मिर्च, Safed namak और काला नमक डला हुआ है। कितनी कितनी क्वांटिटी में ये सब डालना है मैं अपनी रेसिपी डिटेल्स में मेंशन कर दूंगी। अब आप हिलाएंगे करछी की मदद से तो देखेंगे कि गुड़ बिल्कुल मेल्ट हो चुका है। पाँच मिनट पकने के बाद इसमें सारे Spices ऐड कर देंगे। पाँच से दस मिनट मीडियम फ्लेम पे आप इसको रखें और देखेंगे कि आपकी इमली की चटनी ना ज़्यादा गाढ़ी हो ना ज़्यादा पतली हो, मीडियम कंसिस्टेंसी चाहिए हमें बिल्कुल, क्योंकि जब हम इसको रेफ्रिजरेट करेंगे इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक हो जाएगी और अपने आप ही। इस रेसिपी को बनाने के लिए आपको पच्चीस से तीस मिनट लगेंगे और ये आप रेफ्रिजरेट कर सकते हैं और बीस से तीस दिन के लिए आप इसको स्टोर कर सकते हैं किसी जार में। इमली की चटनी का मज़ा आप किसी भी नॉर्थ इंडियन चाट स्नैक्स के साथ उठा सकते हैं, जैसे कि दही भल्ला, दही वड़ा, समोसा, कचौरी, पानी पूरी, पकौड़ा। तो ट्राई करें इस रेसिपी को। ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में कैसी लगी आपको इमली की चटनी। तब तक के लिए गुड बाय, मिलेंगे दोबारा एक नई चटपटी और मज़ेदार रेसिपी के साथ। Don't forget to like, share and comment. Thank you.